Hello guys, welcome back to Car Delight. So ये है Hyundai Elite i twenty modification part two, जिसमें मैं आपको बताऊंगा complete list of all interior accessories along with customization. And अगर अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा तो उसका आपको लिंक मिल जाएगा आई बटन में। सब्सक्राइब कीजिए टीम कार डिलाइट चैनल को एंड ये बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि latest car reviews and comparisons आप सबसे पहले देख सके। साथ में इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। ऑल्सो हमारे Facebook पेज को लाइक करें, साथ में Instagram पे फॉलो करें एंड Facebook का ग्रुप ज्वाइन करना ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास आते हैं tweeters. So Era model and Magna model में ट्विटर्स अवेलेबल नहीं रहते। मैग्ना मॉडल में ऑल्दो फ्रंट में टू रहते हैं लेकिन रियर में नहीं रहते। तो आप ऐसे पूरा कंसोल कंपनी फिट जैसी फिनिश आपको मिल जाती है, ऐसे आप फिक्स करवा सकते हैं। इसका प्राइस है सेवन हंड्रेड। एंड अगर आप यहाँ पे ऐसे ट्विटर्स नहीं लगवाना चाहते तो यहाँ पे एक थोड़ी सी प्लेस दी गई है, यहाँ पे भी ट्विटर्स लग जाते हैं। तो कुछ ऐसी आपको लुक मिल जाती है ट्विटर्स लगने के बाद। प्राइस है इसका टू फिफ्टी से लेके फाइव हंड्रेड रुपीज़। बहुत सारी क्वालिटीज़ अवेलेबल हैं। सो नेक्स्ट अप यहाँ पे दोस्तों अवेलेबल है आर्मरेस्ट ट्रे। कुछ ऐसी आपको लुक मिलती है एंड फ्रंट आर्मरेस्ट जो आपको मिलती है उसके अंदर ही ये कुछ ऐसे इंस्टॉल हो जाएगी। प्लस ये मल्टीपल हमारे पास स्टोरेज ऑप्शन ओपन कर देती है एंड ये बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट है। प्राइस है इसका six hundred only. And next up दोस्तों यहाँ पे अवेलेबल है ambient lights. So ambient light बहुत ही पॉश एंड इंटीरियर को एक बहुत ही प्रीमियम लुक देती है। Front footrest and rear footrest में इंस्टॉल करी जा सकती है। एंड इसी के साथ दोस्तों अभी आप देख रहे हैं ब्लू कलर। बहुत सारे कलर ऑप्शन अवेलेबल है जैसे कि orange, yellow, red, purple, magenta, ice blue and multiple ऐसे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। इवन आप मल्टीपल एम्बिएंट लाइट भी लगवा सकते हैं जिसकी कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा आती है, बट उसमें आप अपने अकॉर्डिंग कलर्स भी चेंज कर पाएंगे एम्बिएंट लाइट के। एंड इसका जो प्राइस है वो है फाइव हंड्रेड से लेके टू थाउजेंड रुपीज़। दोस्तों मोस्ट ऑफ the time हम गाड़ी में इंटीरियर्स में स्पेंड करते हैं एंड हम चाहते हैं इंटीरियर्स हमें मिले बिल्कुल टॉप क्लास। सो यहाँ पे वुडन गार्निश पैक अवेलेबल है जिसका प्राइस है फोर थाउजेंड रुपीज़। दो पैटर्न्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, कुछ ऐसी यहाँ पे आपको लुक मिलती है। एंड अपने लग्जरी कार्स में भी देखा होगा वहाँ पे भी काफ़ी वुडन गार्निश ऑफर करी जाती है ताकि एक पॉश अपील दी जाए। सो ये है सेकंड पैटर्न एंड दोस्तों ये है फर्स्ट पैटर्न। यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम के पास आपको वुडन गार्निश मिलती है, प्लस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बॉर्डर्स पे भी आपको मिलेगी वुडन गार्निश। एंड आप फिट एंड फिनिश क्वालिटी देख सकते हैं। और ये है second pattern, top class fit and finish quality मिलती है एंड बहुत ही प्रीमियम एंड ये लग्जरी लुक दे रही है। प्राइस है four thousand only. And guys अगर आप वुडन गार्निश नहीं करवाना चाहते तो not a problem, यहाँ पे हमारे पास क्रोम पैक भी अवेलेबल है। सो कुछ ऐसा आपको क्रोम पैक की लुक मिल जाती है। इसका प्राइस रहेगा थ्री थाउजेंड रुपीज़।
So chrome pack की बहुत ही प्रीमियम आपको लुक मिलती है। इसके साथ जो वुडन पैक है वो भी एक बहुत ही लग्जरी टच देता है। सो आपको जो बेस्ट सूट करे एंड जो आपको बेस्ट लगे अब वो ही इंस्टॉल करवाएं। सो गाइज नेक्स्ट अप आते हैं seat covers. सो मार्केट में बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, साथ में single tone and dual tone colour भी हमें मिलते हैं। इसी के साथ आप लेदर seat covers या फिर फैब्रिक seat covers भी इंस्टॉल करवा सकते हैं। एंड जो seat covers है वो एक्स्ट्रा लेयर ऑफ कुशनिंग भी देती है एंड ओवरऑल जो इंटीरियर है उसको भी काफ़ी ज़्यादा एक प्रीमियम टच देती है। यहाँ पे हम नॉर्मल seat covers भी लगवा सकते हैं जिसकी कॉस्ट थोड़ी कम रहती है, या फिर हम लगवा सकते हैं बकेट seat covers. सो ये आप देख रहे हैं बकेट seat covers जो कि टॉप नॉच कंफर्ट ऑफर करते हैं एंड हमें कंपनी फिटेड वाली ही फिनिश यहाँ पे मिल जाती है, जिसकी कॉस्ट थोड़ी हायर रहती है। इसकी जो आप कॉस्ट देख रहे हैं इसकी कॉस्ट है around twelve thousand rupees. And seat cover start होते हैं from two thousand and up to जाते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। एंड यहाँ पे जो आप आर्मरेस्ट देख रहे हो आप ऐसे भी करवा सकते हैं। अगर आपने सिर्फ आर्मरेस्ट करवाना है तो इसकी कॉस्ट रहती है सेवन हंड्रेड। दोस्तों अब बात करते हैं लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील की। सो, कुछ ऐसा आपको लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। अगर आप कस्टमाइजेशन करवाते हैं, इसे कस्टमाइज स्टीयरिंग व्हील कहते हैं, जिसमें हमारे पास बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं। अभी आप सिंगल टोन यहाँ पे देख रहे हैं, डुअल टोन भी मिल जाता है। एंड आप यहाँ पे फिट एंड फिनिश देख सकते हैं। एग्जैक्ट हमें जो लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील मिलता है कंपनी फिटेड, वैसी आपको कुछ यहाँ पे फिनिश मिल जाती है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही नीट एंड क्लीन वर्क होता है इसका एंड ये बहुत ही सुपीरियर ग्रिप ऑफर करता है। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे डुअल टोन भी करवा सकते हैं जो कि और भी ज़्यादा स्पोर्टी लुक देगा। एंड इसी के साथ दोस्तों जो उसका प्राइस रहता है वो है फाइव हंड्रेड से लेके up to three thousand rupees. And guys मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ जब भी आप लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करवाएं, सो ना आप कॉम्प्रोमाइज़ करें इसके प्राइस में और ना ही आप कॉम्प्रोमाइज़ करें इसकी क्वालिटी में। आप जाएं किसी reputed and trusted accessory store पे एंड वहाँ पे आप ये इंस्टॉल करवाएं ताकि आपको लॉन्ग रन में बहुत ही सुपीरियर ग्रिप ऑफर करे, फिट एंड फिनिश क्वालिटी आपको एक्सीलेंट मिले एंड साथ में कोई भी प्रॉब्लम ना आए फ्यूचर में। Elite i twenty के लिए आफ्टर मार्केट इंफोटेनमेंट सिस्टम भी अवेलेबल है। सो कुछ आपको ऐसा इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है टॉप क्लास फीचर्स के साथ and full H D screen के साथ। ये है एट इंचेस का एंड्रॉयड टच स्क्रीन सिस्टम।
With quad core processor and one G B यहाँ पे हमें रैम मिलती है और guys sixteen G B inbuilt memory है। ये एंड्रॉयड सिस्टम है, यानी जो भी एक्टिविटीज़ हम अपने स्मार्टफोन पे करते हैं वो हम यहाँ पे भी कर सकते हैं, यानी सारी मोबाइल ऐप्स डाउनलोड हो जाती हैं, कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं, Facebook यूज़ कर सकते हैं, जीमेल ऑपरेट हो जाता है। साथ में दोस्तों पार्ट वन में मैंने आपको बताया था कि टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम हम elite i20 में इंस्टॉल कर सकते हैं एंड जो उसकी ऐप है वो आप इधर टच स्क्रीन सिस्टम में इंस्टॉल कर लेंगे तो जो हर एक टायर का प्रेशर है वो स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाता है। साथ में इंटरनेट ब्राउजिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं, यूट्यूब ऑपरेट हो जाता है, गूगल भी यूज़ कर सकते हैं। ऑल्सो गाइस बहुत सारे वॉलपेपर्स हैं यहाँ पे, वॉलपेपर भी आप चेंज कर सकते हैं सिस्टम का। साथ में अगर आप रिवर्स पार्किंग कैमरा इंस्टॉल करवाते हैं elite i20 में तो उसका आपको डिस्प्ले मिलेगा इस एट इंचेस की स्क्रीन के ऊपर। वीडियोस प्ले हो जाती हैं यहाँ पे, इमेजेस भी व्यू कर सकते हैं एंड हमें गाइस मिलता है इन बिल्ट वाईफाई। साथ में ये सपोर्ट करता है navigation, mirror link, U S B, aux, Bluetooth, C D, D V D and radio को। स्टीयरिंग कंट्रोल्स भी यहाँ पे इजीली सिंक्रोनाइज हो जाते हैं। तो दोस्तों ये टॉप क्लास सिस्टम दिया गया है जिसका प्राइस है ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, डिपेंड करता है कि आप वो कहाँ से परचेस कर रहे हैं। साथ में दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर अभी अभी सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन जरूर प्रेस करें। सो गाइज अब बात कर लेते हैं कुछ और बहुत ही यूजफुल accessories के बारे में। तो ये है रियर डुअल कप होल्डर जो कि रियर हेडरेस्ट के ठीक पीछे कुछ ऐसे इंस्टॉल हो जाता है एंड काफ़ी यूजफुल प्रोडक्ट भी है ये। जिसका प्राइस है वो है सिक्स फिफ्टी रुपीज़। एंड इसी के साथ दोस्तों सिंगल कप होल्डर भी अवेलेबल है जो कि डोर्स पे इंस्टॉल हो जाता है। आप ऑल फोर डोर्स पे किसी भी डोर पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत ही ईजी इंस्टॉलेशन एंड बहुत ही काम का ये प्रोडक्ट है। जो इसका प्राइस है दोस्तों वो है four hundred rupees. Next up guys यहाँ पे अवेलेबल है हमारे पास sunglass holder two front cabin lamps के साथ। सो, कुछ ऐसी आपको इसकी लुक मिलती है, बहुत ही ईजी इसकी इंस्टॉलेशन है एंड जिसका प्राइस रहने वाला है वो है ट्वेल्व हंड्रेड से लेकर फिफ्टीन हंड्रेड, डिपेंड करता है कि आप कहाँ से परचेज करेंगे। मोस्ट प्रोबेबली आपको ट्वेल्व हंड्रेड में ईजिली अवेलेबल रहेगा एंड साथ में आप सनग्लास होल्डर मिल जाता है एंड दो फ्रंट में कैबिन लैम्प भी मिल जाते हैं जो कि extra brightness and visibility offer करते हैं नाइट में। तो ये आप ज़रूर इंस्टॉल करवाएं। एरा एंड मैग्ना मॉडल में ये अवेलेबल नहीं रहता। दोस्तों आपका बहुत टाइम से एक क्वेश्चन आ रहा था कि हम steering mounted audio controls and Bluetooth controls Elite i twenty में इंस्टॉल करवा सकते हैं, जैसे कि हम क्रेटा में आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवाते हैं। तो यस, आप elite i20 में स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स इंस्टॉल करवा सकते हैं, आफ्टर मार्केट ये अवेलेबल है। प्राइस है इसका टू थाउजेंड से लेके थ्री थाउजेंड रुपीज़। ऑल्सो दोस्तों ये प्लग एंड प्ले मिलते हैं, यानी कि हम इसको इजीली इंस्टॉल करवा सकते हैं और ये डायरेक्टली कनेक्ट हो जाते हैं म्यूजिक सिस्टम के साथ, तो इसकी बहुत ही ज़्यादा ईजी इंस्टॉलेशन आपको मिल जाती है।
सो गाइज नेक्स्ट यहाँ पे अवेलेबल है पोर्टेबल सनग्लास होल्डर। सो कुछ ऐसा आपको सनग्लास होल्डर की लुक मिल जाती है। Driver side and passenger side जो सनशेड है वहाँ पे ये फिक्स हो जाता है। अगर हम एक्स्ट्रा सनग्लास कैरी करते हैं तो ये बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट है। ऑल्सो ये पोर्टेबल है तो हम इसको रिमूव करके साथ में कैरी भी कर सकते हैं। सो ये बोथ वे से यूज़ हो जाता है, यानी हम गाड़ी में इसको स्टोर कर सकते हैं, सनग्लास होल्डर रख सकते हैं इसके अंदर, and as a sunglass holder ये केस भी बन जाता है। तो आप इसको कंसीडर कर सकते हैं इंस्टॉल करवाने के लिए, बहुत ही काम का प्रोडक्ट है। इसका प्राइस है five hundred only. Elite i twenty के लिए दोस्तों यहाँ पे स्पोर्टी एल्यूमिनियम पेडल्स अवेलेबल हैं। प्राइस है इसका सेवन फिफ्टी। साथ में बहुत ही स्पोर्टी लुक देते हैं एंड ये ग्रिप भी ऑफर करते हैं। गाइज elite i twenty के लिए मार्केट में अबंडेंस अमाउंट में फ्लोर mats अवेलेबल है। Plain transparent mat, two D, three D, five D and seven D mats. जो प्राइस है वो है थ्री हंड्रेड से लेके टू थाउजेंड रुपीज़। जो आपको बेस्ट सूटेबल लगे आप वो इंस्टॉल करवा सकते हैं। सो नेक्स्ट गाइज यहाँ पे आता है डोर स्कर्फ प्लेट्स। सो कुछ ऐसी आपको डोर स्कर्फ प्लेट भी मिल जाती है elite i twenty के बैजिंग के साथ। इल्यूमिनेटेड स्कर्फ प्लेट दी गई है यहाँ पे ब्लू कलर की इल्यूमिनेशन के साथ, और अदर कलर्स भी हमारे को मिल जाते हैं जिसका प्राइस है वो है एटीन हंड्रेड रुपीज़। एंड कुछ ऐसी भी आपको मिल जाती है प्लेन जिसमें आई ट्वेंटी की बैजिंग मिल जाएगी, मेटेलिक स्कर्फ प्लेट मिलेगी। इसका प्राइस है फाइव हंड्रेड से लेके nine hundred rupees. Different price आता है, इसमें काफ़ी सारे डिफरेंट पैटर्न्स अवेलेबल हैं। एंड गाइज जितने भी एसेसरीज हैं उन सबका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। लेदर रैप गियर नॉब दोस्तों and leather wrap steering wheel हर एक वेरिएंट में ऑफर नहीं करा जाता। स्टीयरिंग व्हील कस्टमाइजेशन के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब बात करते हैं गियर नॉब के बारे में। सो जो गियर नॉब हमें टॉप एंड वेरिएंट में मिलती है, जिसमें आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट्स मिलते हैं एंड सिल्वर फिनिश भी मिलती है, वो आप लगवा सकते हैं। आफ्टर मार्केट ही अवेलेबल है। इसका प्राइस है सिर्फ सेवन हंड्रेड रुपीज़। सुपीरियर ये ग्रिप भी ऑफर करेगी। सनशेड दोस्तों बहुत ही यूजफुल एसेसरी है, समर्स में काफ़ी काम की है। ऑल फोर डोर्स में ही ऐसे कुछ फिक्स हो जाते हैं। सो कुछ ये वाली वैरायटी भी अवेलेबल है। कुछ आपको ऐसी लुक मिल जाती है जिसका प्राइस है वन थाउजेंड एंड कुछ ऐसे भी सनशेड अवेलेबल है जिसका प्राइस है ट्वेल्व हंड्रेड। सो जब हम इसे यूज़ करते हैं हॉट समर डेज में तो सनलाइट मिनिमम एंटर करती है कैबिन के अंदर, जिस वजह से ओवरऑल कैबिन कूल रहता है एंड ए सी एफिशिएंटली वर्क करता है। सो, दोस्तों जितने भी हमारे पास स्टोरेज एरियाज गाड़ी में अवेलेबल रहते हैं वो at the end of the day हमेशा कम ही हो जाते हैं, स्पेशली जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं। सो, यहाँ पे अवेलेबल है मल्टीपर्पज़ पॉकेट सीट ऑर्गेनाइजर, जहाँ पे आपको मिलते हैं दो mobile holder, one iPad holder, साथ में दो bottle holders, tissue paper holder, umbrella holder and some more storage spaces यहाँ पे आपको मिल जाती हैं। Driver side seat and passenger side seat के ठीक पीछे ये लग जाती है। ईजी इंस्टॉलेशन है। सो अगर आप कभी ट्रैवल कर रहे हो तो ये आप फिक्स करवा सकते हैं एंड रिमूव भी ईजीली हो जाता है। सो, दोस्तों जो इसका प्राइस रहेगा वो है वन थाउजेंड ईच। अगर आप दोनों जगह लगवाते हैं तो टू थाउजेंड रुपीज़ टोटल इसका प्राइस रहेगा। लिंक आपको मिल जाएगा इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
सो गाइज अब बात करते हैं रियर एंटरटेनमेंट की। तो यहाँ पे हमें मिल जाती है rear entertainment Android touch screen system. So ये सिस्टम है, यहाँ पे हम शोज़ देख सकते हैं, मूवी प्ले कर सकते हैं, एंड्रॉयड सिस्टम मिल जाता है, बहुत सारे इसके फीचर्स हैं। प्राइस है इसका सिक्स थाउजेंड से लेके टेन थाउजेंड रुपीज़ और जितने ज़्यादा फीचर्स वाली आप ये स्क्रीन लेंगे वैसे वैसे प्राइस भी इंक्रीज होता जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट अब आती है armrest cushion. So armrest cushion बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है because कई बार ऐसा होता है कि हमारी हाइट थोड़ी कम होती है या फिर हमारी एक्स्ट्रा हाइट होती है, जिस वजह से हमें आर्मरेस्ट की जो पोजीशन होती है वो एक्यूरेट नहीं होती एंड वो इतनी ज़्यादा कंफर्ट हमें ऑफर नहीं कर पाती। बट उसका कोई भी इशू नहीं है, यहाँ पे आर्मरेस्ट कुशन अवेलेबल है जो कि आपको बहुत ही बढ़िया सपोर्ट ऑफर करता है। बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, जो आपकी गाड़ी में इंटीरियर थीम हो उसके हिसाब से आप कलर चूज़ कर सकते हैं। एंड दोस्तों जो उसका प्राइस है यानी आर्मरेस्ट कुशन का जो प्राइस है वो है सेवन हंड्रेड ओनली। अब इसके बाद आता है बूट ऑर्गेनाइजर। सो अगर आप फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा अपना लगेज एरिया यानी बूट स्पेस यूज़ करते हैं एंड वहाँ पे जो आपके आइटम्स है वो स्कैटर्ड रहती है, तो आप बूट ऑर्गेनाइजर ले सकते हैं, जिससे कि जो भी आइटम्स आप बूट में स्टोर करेंगे वो ऑर्गेनाइज रहेगी एंड ओवरऑल जो बूट है वो नीट एंड क्लीन ही रहता है। सो दोस्तों जो बूट ऑर्गेनाइजर है उसका प्राइस है फाइव हंड्रेड से लेके सेवन हंड्रेड रुपीज़, डिपेंड करता है कि आप कितने पॉकेट्स वाला आप इंस्टॉल करवाते हैं। सो गाइज हम अपनी गाड़ी में इंस्टॉल करवा सकते हैं कैबिन लैम्प या फिर जिसे आप कहते हैं रीडिंग लैम्प। सो कुछ ऐसा रीडिंग लैम्प इंस्टॉल हो जाता है जो कि बहुत ही हैवी ड्यूटी है एंड जो उसकी वायर है बहुत ही फ्लेक्सिबल है, यानी हम इजीली इसको मूव कर सकते हैं। साथ में इसमें ऑन एंड ऑफ का स्विच मिलता है, तो अकॉर्डिंगली हम इसको टर्न ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं मैनुअली। सो कुछ ऐसी आपको इसकी इंस्टॉलेशन मिलती है, कार में किसी भी प्लेस पे आप ये इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो दोस्तों रीडिंग लैम्प का जो प्राइस है वो है four hundred rupees. So guys अब बात कर लेते हैं elite i twenty के लिए कुशन्स कौन कौन से अवेलेबल हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलता है नेक कुशन जो कि लॉन्ग ड्राइव्स में बहुत ज़्यादा सपोर्ट ऑफर करता है, नेक में भी पेन नहीं होती है एंड बैक में भी पेन नहीं होती है आफ्टर इंस्टॉलेशन। जो उसका प्राइस है वो है three hundred rupees. And i twenty के लिए आप कुशन्स भी परचेज कर सकते हैं, तो कुछ ऐसे आपको Hyundai के लोगों के साथ ब्लैक कुशन्स या फिर बेज कलर के कुशन्स मिल जाते हैं। इसी के साथ दोस्तों आप नॉर्मल प्लेन पैटर्न के साथ भी डिफरेंट टाइप के कुशन्स ले सकते हैं इंटीरियर कलर थीम के अकॉर्डिंग। सो जो उसका प्राइस रहता है वो है फोर हंड्रेड से लेके एट हंड्रेड रुपीज़। और दोस्तों ये है नेक रेस्ट जो कि सीट बेल्ट के साथ ही फिक्स हो जाती है। प्राइस है इसका फाइव हंड्रेड। सो गाइज अगर आप फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करते हैं, आपके बैक में थोड़ा बहुत भी पेन रहता है, तो आप यहाँ पे लगवा सकते हैं back rest for extra cushioning. साथ में दोस्तों जितना भी मैंने आपको कुशन का टोटल सेट बताया वो आप ज़रूर कंसिडर करें परचेज़ करने के लिए, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल आइटम्स रहने वाली हैं।
दोस्तों अगर आप रखना चाहते हैं अपनी elite i twenty को बिल्कुल नीट एंड क्लीन तो आप ज़रूर परचेज़ करें पोर्टेबल वैक्यूम क्लीनर, जो कि बहुत ही ज़्यादा हैंडी है एंड इसी के साथ इसकी जो सक्शन पावर है वो बहुत ही इंप्रेसिव है। बहुत ही जल्दी ये डस्ट को कलेक्ट करता है एंड हेल्प करता है गाड़ी को क्लीन रखने में। प्राइस है इसका ट्वेल्व हंड्रेड से लेकर सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ एंड जो इसकी वायर है वो डायरेक्टली प्लग इन हो जाती है ट्वेल्व वोल्ट के पावर सॉकेट में एंड फिर हम इसको यूज़ कर सकते हैं बहुत ही easily. So next up guys यहाँ पे आता है हमारे पास ट्रैश can. Trash can कुछ ऐसे डिज़ाइन का अवेलेबल है जो कि बॉटल शेप में दिया गया है। प्राइस है इसका टू फिफ्टी। एंड गाइस कुछ ऐसा डिज़ाइन भी आपको मिल जाता है जो कि ऑल फोर डोर्स पे जो bottle holder and map pocket की स्पेस है वहाँ पे आउटर की तरफ ये लग जाता है। काफ़ी कम स्पेस लेता है ये एंड बहुत ही यूजफुल रहता है। इसका प्राइस है थ्री फिफ्टी। सो गाइज अब बात करते हैं central locking की। सो central locking आप लगवा सकते हैं आफ्टर मार्केट चार हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये सिर्फ इसका प्राइस रहता है। एंड कुछ ऐसी आपको यहाँ पे लुक मिल जाती है। दो तीन यहाँ पे की के पैटर्न्स अवेलेबल है, डिज़ाइन अवेलेबल है जो कि आप ले सकते हैं। एंड दोस्तों जब central locking इंस्टॉल हो जाती है उसके बाद अगर आप चाहें तो वो central locking को आप कन्वर्ट करवा सकते हैं एक फ्लिप की में। सो कुछ फ्लिप की आपको ऐसे अवेलेबल है, पूरा की शेल मिलता है अंदर, पूरा सिस्टम भी दिया होता है। सो ये जो आपकी नॉर्मल की होती है वो कन्वर्ट हो जाती है फ्लिप की में एंड साथ में जो central locking का ये रिमोट है ये पेयर हो जाता है डायरेक्टली अपनी गाड़ी के साथ। सो कुछ ऐसे भी हम रिमोट मिल जाता है हमें जो कि आफ्टर मार्केट अवेलेबल है। एंड दोस्तों अगर आपको ओरिजिनल Hyundai वाला चाहिए जो आपको कुछ ऐसा मिलता है अपर वेरिएंट्स में तो आप वो भी ले सकते हैं। तो वो लेने के बाद भी पेयर हो जाता है आपकी गाड़ी के साथ। तो ये बहुत ही ईजी प्रोसेस है, कोई इसमें कॉम्प्लेक्स नहीं है। एंड साथ में जो central locking है वो चार से पाँच हज़ार रुपये है और अगर आप फ्लिप की लगवाते हैं तो उसके लिए आपको extra two to three thousand rupees देने पड़ेंगे। तो दोस्तों ये तो थी central locking की बात। अब बात करते हैं अदर एसेसरीज़ की। तो दोस्तों रियर पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलती लोअर वेरिएंट्स में। रियर पार्सल ट्रे आप इंस्टॉल करवा सकते हैं, ये है आफ्टर मार्केट, इसका प्राइस है फिफ्टीन हंड्रेड। अगर आप ओरिजिनल कंपनी वाली इंस्टॉल करवाते हैं तो उसका प्राइस होगा twenty five hundred rupees. And guys ये है रियर मैनुअल कर्टेन, प्राइस है वन थाउजेंड से लेके फिफ्टीन हंड्रेड। बेज कलर आप देख रहे हैं, ब्लैक कलर में भी ये अवेलेबल है, बहुत ही इजीली ओपन एंड क्लोज हो जाता है। कुछ ऐसी आपको मिलती है इसकी look. And guys Hyundai Elite i twenty and other cars की जो भी एसेसरीज, मॉडिफिकेशन, कस्टमाइजेशन या फिर कस्टमर एंड पे कोई भी प्रॉब्लम चल रही होती है तो उसके बारे में हम काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन करते हैं अपने Facebook group पे। तो आप Facebook group ज़रूर ज्वाइन करें, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो, दोस्तों ये था full and complete list of all Hyundai Elite i twenty interior accessories with customization. आपको वीडियो पसंद आई make sure like and share करना ना भूलें। चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर अभी के अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, आपसे कल मुलाकात होगी ऐसी ही एक बहुत ही बढ़िया रिव्यू के साथ। Thank you.